आज हम बना रहे हैं मिल्क के यानि के कलाकन इसके लिए मैं लिए हूँ एक लिटर दूद दूद को हम बॉइल होने के लिए रख दिये इसमें पानी आड़ने करके डिरेक्ट के दूद आड़ कर देले अब हम दूद को बॉइल होने दिंगे दूद अच्छे से बॉइल हो रहा है अब हम इसमें आड़ करेंगे 100 ग्रम शकर दो लिटर दूद में पाउकलो शकर आड़ करेंगे एक लिटर दूद में हम 100 ग्रम शकर आड़ करेंगे शकर आड़ करके भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम दूद में आड़ करेंगे लेमन जूस उसमें हम थड़ा पानी आड़ करके आड़ करेंगे दूद में दाने बनने के लिए अच्छे से मिक्स करते रहेंगे हम ऐसी कंटिनियूसली हलके हलके से इसमें दाना बनना शुरू हो गया है हम ऐसे ही कंटिनियूसली मिक्स कर लेंगे पूरा अच्छा एक डो बने तक हम इसे मिक्स करते हैंगे ऐसी इच्छे कि इसको हम कंटिनियूसली हिलाते रहेंगे शक्कर आप लोगों के हिसाब से आप लोग फिर से आड़ कर लीजिए अब हम इसमें एट करेंगे इलेची पोडर हाफ टेबल पून अब ये पकने को आ गया थोड़ा थोड़ा पानी है इसमें पूरा पानी सुके तक हम इसे पका लेंगे पूरा पानी अच्छा सुच जाना इसका इसमें आप लोग इलेची का फ्लेवर भी आड़ करें कर सकते मैं इलेची पी आड़ करें इसके अंदर और ये ज्यादा दिन तक रहना बले तो हम इसके अंदर घी भी आड़ कर सकतें पन टेबल स्पून घी सॉफ्ट होता उससे घी से अब ये मिल्क केक का पूरा पानी सुख गया अब हम इसे एक प्लेट में डालेंगे एक प्लेट को हम तेल लगा के रख लिए ये प्लेट में मैं सेट करूंगी इसको फ्लेम आफ कर देंगे अब हम इसे एक प्लेट में डाल लिए इसको हम सेट होने के लिए रख दिंगे सेट हुए बद आठ से दस मिनिट या आदा खंटे तक हम इसे सेट होने के लिए रख के इसके बाद कलाकन बनके रडी हो गया मिल्क केक इसको मैं थोड़ा थंड़ा था खोतिछ हम इसको शेप म निकाल लेंगे ऐसे पीसेस हम निकाल लेंगे सारे हम मैसिज निकाल लेंगे निकाल के हम एक प्लेश शुप स्टाइल कलाकन बनके रडी हो गया इसे बहुत जल्दी बना ले सकते हैं आप लोग भी एक बार इसे ट्राइ कीजिए आसान सी रेसिपी है ये अगर आप लोगों को ये कलाकन की रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेर और हमारे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए और अच्छे अच्छे डिशस के लिए बहुत ही जूसी सी बनी है ये सौफ्ट है ये अगर आप लगों को ये कलाकन की रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेर और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और अच्छी अच्छी डिशन के लिए शुक्रिया थैंक्स पूर वाचिंग अल्ला हाफीस